हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो दोस्तों? आशा करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। बहुत ख़ास है वीडियो दोस्तों, आपके पिछले जन्म का क्या सच है, उसका इस जीवन पर क्या प्रभाव पड़ रहा है, क्या कुछ जो चीज़ें आपके साथ हो रही है पिछले जन्म की, कैसे आपको समझना है, सब कुछ इस वीडियो में बताने वाले हैं। बहुत खास वीडियो होने वाली है, तो प्लीज़ इसे लाइक करें। कमेंट सेक्शन में माइंड के डाउट्स एक बार क्लियर कर लें हमारे साथ। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को शेयर करें, और भी आपके दोस्त हैं तो उनके भी माइंड के कुछ डाउट्स हैं वो क्लियर हो सकें। चलिए शुरुआत करते हैं। स्क्रीन पर देखिए दो नंबर दिखाई दे रहे होंगे, नंबर वन, नंबर टू। दोनों नंबर में से पहले तो रिलैक्स हो जाइए, लंबी लंबी साँसें ले लीजिए तीन बार, बिल्कुल शांत हो जाइए और दोनों नंबर में से कोई एक नंबर जो आपको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है दिल से, उसे चूज़ कर लीजिए। चलिए अब शुरुआत करते हैं। पहला नंबर जिसने भी चूज़ करा है उनके लिए हम एक ही चीज़ कहना चाहेंगे दोस्तों कि पिछले जन्म में आपको कहीं ना कहीं किसी का कुछ अगर आपने उधार अभी नहीं चुकाया था, कुछ उधार दिख रहा है कहीं पिछले जन्म का कर्जा जो इस जन्म में या तो कोर्ट के माध्यम से, अस्पताल के माध्यम से, या फिर इस जन्म में किसी ने आपका कुछ पैसा खाया है जो वो लौटा नहीं रहा है, तो वो कुछ आपके पिछले जन्म का उनसे लेन देन है। सबसे पहली चीज़ तो ये क्लियर हो गई। दूसरी चीज़, आपके जीवन पर जो प्रभाव पड़ रहा है इस वक्त, यानी कि जो मेंटलिटी आप जो बहुत ज़्यादा बेचैन रहते हैं, बहुत ज़्यादा डरे हुए रहते हैं, बहुत ज़्यादा घबराहट रहती है, ये आदत है आपकी, ये नेगेटिविटी है आपकी कि आप हमेशा पास्ट और फ्यूचर का टेंशन लेते हैं, आप प्रेजेंट को एंजॉय नहीं कर पाते हैं। तो ये कहीं ना कहीं शुरू से आपके अंदर है जो आप चेंज नहीं कर पा रहे हैं। अगर करना चाहते हैं तो थोड़ा आपको मेडिटेशन, योगा पर ध्यान देना होगा, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। तीसरी चीज़, आपको कोई व्यक्ति अगर रास्ते में एकदम से दिख रहा है, कोई अनजान व्यक्ति, तो कभी-कभी आपको ऐसा लगता है कि इसको कहीं देखा है, पहले कहीं ना कहीं तो इसको देखा है, ऐसा फील होता है आपको, तो वो आपके पुनर्जन्म का कुछ उनसे आपका संबंध रहता है, कुछ रिलेशन रहता है जो आपको एकदम से याद आ जाता। इस जन्म में भले ही आपकी उनसे पहचान नहीं है, लेकिन पिछले जन्म में कुछ था जो एकदम से किसी का चेहरा सामने आता और आप कहते हैं कि इस चेहरे को मैंने पहले कभी देखा है। कुछ आवाज़ें ऐसी रहती हैं, कुछ पसंद हमें, जैसे कि इस जन्म में मान लीजिए हमें कुछ ऐसी चीज़ें पसंद हैं जो और किसी को बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन हमें बहुत अच्छी लग रही है। घर के सदस्य को बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन आपको बहुत अच्छी लग रही है। तो जो फ्रूट, डिश कुछ हमें पसंद है तो उसका भी संबंध हमारे पिछले जन्म से होता है दोस्तों।
जी हाँ, पिछला जन्म बताता है आपकी डिश के आधार पर, आपके फ्रूट के आधार पर, आपकी सोच के आधार पर कि आप पिछले जन्म में क्या थे और इस जन्म में उसका इफेक्ट पड़ता है, ज़रूर पड़ता है। आपके मन को कौन, किसके साथ आपकी फीलिंग्स जुड़ रही है, इससे आपको समझ में आएगा कि पिछले जन्म में आपका उसके साथ क्लोज रिलेशन था। हर किसी से नहीं, किसी एक व्यक्ति से जुड़ती है। चलिए बिना देरी करे सेकंड नंबर की बात कर लेते हैं। पिछले जन्म में अगर आपका किसी के साथ रिलेशन है, आप बहुत किसी के साथ क्लोज हैं, लेकिन फिर आपने अगर किसी को धोखा दिया तो इस जन्म में वो इंसान आपको धोखा ज़रूर देगा, ठीक है, वो बदला ज़रूर लेगा। किसी के पैसे खाए हैं तो इस जन्म में आपके पैसे भी वो व्यक्ति खाएगा। डॉक्टर बनकर ले सकता है, वकील बन कर के ले सकता है, पुलिस वाला बन कर के ले सकता है, कोर्ट कचहरी में किसी भी रूप में अगर आपके, आपको इस जन्म में लग रहा है कि मेरे साथ धोखा हुआ, वो धोखा नहीं है, कुछ बकाया था पिछले जन्म का जो हमने चुका दिया है। ईश्वर पर भरोसा रखिए, आपके साथ कभी कुछ गलत नहीं होता है। जो हमने करा है वही हमें रिटर्न मिलता है और आपके साथ वही हो रहा है। जो आपने करा है वही आपको रिटर्न मिल रहा है। आपने ईमानदारी नहीं रखी है, बेईमानी रखी होगी तो इस महीने, इस जन्म में आपको बेईमान लोग मिलेंगे। पिछले जन्म में आप अच्छे इंसान थे, सबके साथ आपने अच्छा करा, लेकिन आपके साथ धोखा हुआ तो इस जन्म में भी आप अच्छे इंसान रहेंगे और अब आपके साथ सब कुछ अच्छा होगा। आप सारी उपलब्धियां आपको मिलेगी, सारी अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगी, अपनी जवाबदारियों को आप अच्छे से निभा पाएंगे। आपको समझ में आएगा कि ईश्वर ने आपको जन्म समाज के उत्थान के लिए फिर से दिया है, ठीक है। दूसरी बात, अगर आपको लग रहा है कि आपको कोई डिश पसंद है, मान लीजिए कोई फ्रूट आपको पसंद है, तो उसका संबंध भी आपके पिछले जन्म से होता है। पिछले जन्म में हम कोई चीज़, कुछ मान लीजिए कोई इंसान ही है या किसी से हमारा कोई बहुत ज़्यादा कनेक्शन है, किसी चीज़ से, किसी फ्रूट से, किसी डिश से, या तो वो चीज़ हमें इस जन्म में भी पसंद आती है। कहीं ना कहीं लाखों की भीड़ में देखिए आप, प्यार करने वालों को कोई एक इंसान ही क्यों पसंद आता है? हज़ारों की भीड़ है, पर सच्चा प्यार सिर्फ एक इंसान से ही क्यों होता है? क्योंकि उनका कनेक्शन रहता है पिछले जन्म का, जो इस जन्म में भी जुड़ जाता है। कहीं से भी तार जुड़ जाते हैं, कैसे भी आप टकरा जाते हो, कैसे भी मिलना है पर मिलेंगे। इसलिए ईश्वर पर भरोसा रखें, आपके साथ कभी कुछ गलत नहीं होगा। जो हो रहा है आपके कर्मों के आधार पर हो रहा है। कर्म प्रधान बनिए, अच्छे कर्म करिए, अच्छा फल मिलेगा। अच्छा सोचिए, अच्छा होगा, कभी कुछ गलत नहीं होगा। तो टेंशन ना ले, ईश्वर पर भरोसा रखें, सब कुछ ठीक होगा, सब कुछ अच्छा होगा। तो वीडियो कैसी लगी, पसंद आई हो लाइक करें, कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय माता दी, हर हर महादेव।